हेलो प्रेंड, निटिंग डिजाइन में देखें, बहाद ए खुबसवत और प्यारा सा हमारा टू कलर की डिजाइन, आप किसी भी स्वेटर में, जैकेट पे, कार्डिगन पे बनाएए, बहाद ए खुबसवत डिजाइन बन के आएगी, जैन स्वेटर में भी ये डिजाइन बहुत प्यारी सी आएगी और back portion दिखाती हूँ मैं देखे back set से design हमारी इस तरह से बन के आती है बहुत ही आसान और simple सी हमारी ये design है बहुत ही प्यारी सी तो आज के वीडियो में हम इस design को बनाना सीखते हैं ये देखे इस design को बनाने के लिए हमें 10-10 के multiple फंदे चाहिए तो ये design set हो जाएगी आप अपने हिसाब से फंदे डालिए border बनाए और border बनाने के बाद इस design को start करिए और यहां पर मैं ये design 40 फंदों में बना करके दिखाती हूँ तो आएए देखते हैं इसकी फर्स्ट हो और इसमें सबसे पहले देखिए base color आप किसी भी color combination से बना सकते हैं ये one two three four five फंदे हम red के बनाएंगे और अब यहां पर हमारा दूसरा color आजाएगा ये white लिया है तो one two three four five फंदे white के अब हम five red five white पूरी रों में बार पर repeat करेंगे ये one two three four five फंदे red के one two three four five फंदे white और देखिए five red five white five red five white करते हैं तो last में five five फंदे हमारे white color से हैं अब हम back side आजाएंगे row two और इसमें हमें same color करना है ये five फंदे जो white के हैं इसे हमें white color से बनाना है और जो ये five फंदे red के हैं ये हमारे red color से बनेंगे तो इस तरह से five फंदे white और five red करते हुए इस पूरी रों को हम बनाएंगे यह हमारी row 3 है जिसमें सबसे पहले 1, 2, 3, 4 फंते हम red से बनाएंगे 1 white, 1 red और अब 1, 2, 3, 4 हमारे white से अब हम 4 red से लेकर 4 white तक की design को repeat करेंगे तो एक बर और repeat करके दिखाते हैं 1, 2, 3, 4 फंते red, 1 white, 1 red, 1, 2, 3, और एक 4 तो इनी फंतों को repeat करते हुए इस पूरी row को बनाएंगे यह हमारी row 4 जिसमें शुरू में यह 1, 2, 3 फंते हम white के करेंगे और अब देखें 1 red, 1 white, 1 red, 1 white, 1, 2, 3 फंते red के अब हम 3 white से लेकर 3 red तक की design repeat करेंगे और एक बर और repeat करते हैं 1, 2, 3 फंते white, 1 red, 1 white, 1 red, फिर 1 हम white करेंगे और 3 फंते red के तो इनी फंतों को repeat करते हुए इस पूरी row को हमें बनाना है यह हमारी row 5 जिसमें 1, 2 फंते हम starting में red से करेंगे अब यहां से देखे 1 white, 1 red, 1 white, 1 red, 1, 2 हमारे white से अब हम 2 white red से लेकर 2 white तक की design repeat करेंगे और यहां देखे 1 white, 1 red क्या तो 1, 2, 3 तीन बार एक एक फंते white के हैं और 1, 2, 3 तीन बार एक एक फंते हमारे red के हैं तो अब इसे ही हमें repeat करना है one, two फंते red, one white, one red, one white, one red, one red, one white, one red और यह last की यह दो फंते हमारे white से तो इनी फंतों को repeat करते हुए हम पूरी row को बनाएंगे और देखे अब हम row 6 में हैं और इसमें पहले यह सबसे पहले white है इसे हम white से करेंगे और इसके बार one हमारा red फिर one हम white से करेंगे और one हम red से तो अब हम पूरी row में one white, one red, one white, one red करेंगे और जो ध्यान देना है कि जो यह फंते red वाले वो white हो रहे हैं और white वाले red color तो देखिए ये red है तो ये white हो जाएगा फिर one हमारा red फिर one white फिर one red करेंगे one white करेंगे one हमारा red one white तो इस तरह से starting में one हम white से start करेंगे one white, one red, one white, one red करते हुए इस पूरी row को बनाएंगे और देखिए row 6 तक हमारी ये design बन गई और row 7 में जो फंदे हमारे red के हैं उसे white करेंगे और जो white वाले फंदे को red तो ये starting में हमारा red है तो one हमारा white हो जाएगा और one हम red से करेंगे अब इसे ही हमें पूरी row में repeat करना है one white करना है one red फिर one हमारा white one हम red से और बस ये ध्यान दीजेगा जो हमारे फंदे red है उसे white कलर से बनाना है और जो white कलर है उसे red से बनाना है तो हम बना करें दिखाते हैं ये देखिए अब हम row 8 पे हैं और इस red वाले फंदे को हम पहले white करेंगे तो one white one red one हमारा white अब देखिए one टू फंदे हम red से बनाएंगे one टू फंदे white one red one white one हमारा red और अब हम इस one white से लेकर one red तक के डिजाइन को रिपीट करेंगे तो एक बड़ और रिपीट करते हैं one white one red one white one two फंदे red one two फंदे white one red one white one हमारा red तो देखिए इने फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे और यहां देखिए बीच में यह two white के बाद यह one two three तीन बार एक एक पंदे red के हैं और one two three तीन बार एक एक पंदे white के हैं और फिर two red है two white है तो इस तरह से यह पूरी रो हमारी पनी है यह दिखिए अब हम row nine पे हैं और row nine में इस red वाले फंदे को पहले हम white करेंगे तो one हमारा white आएगा one हम red से करेंगे और अब one two three पंदे white one two three पंदे red one white और one हमारा red यह एक डिजाइन हो गई अब हम one white से लेकर one red तक के डिजाइन को रिपीट करेंगे तो एक बड़ और रिपीट करते हैं one हम white से करेंगे one red one two three पंदे white one two three हमारे red से one white और one हमारा red तो इनी पंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी row को हमें बनाना है यह हमारी row ten है और इसमें सबसे पहले दिखी one हम white से करेंगे one white हो जाएका और अब red के लड़ से one two three four पंदे red one two three four पंदे white और one हम red से करेंगे और अब हम one white से लेकर one red तक की डिजाइन को रिपीट करेंगे तो एक बड़ और रिपीट करते हैं one white one two three four पंदे red one two three four white और one हमारा red तो देखें इन्ही पंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएंगे यह हमारी रो नमबर 11 है और इसमें सबसे पहले white आईगा one two three four five पंदे white one two three four five पंदे red अब हम five white, five red पूरी रो में बार बर रिपीट करेंगे तो एक बार और रिपीट करते हैं one two three four five पंदे white one two three four five पंदे red के हैं यह देखें यह हमारी रो 12 हैं और इसमें हमने सेम कलर किया है, five red को red से बनाया है और five white को white, फिर five red को red किया, five white को white, तो सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे, और यह हमारी रो 13 जिसमें one, two, three, four पंदे white, one हम red से करेंगे, one हमारा white आएगा, one, two, three, four पंदे red के, अब हम four white से लेकर four red तक की design को repeat करेंगे, तो एक बार और repeat करते हैं, one, two, three, four पंदे white, one red, one white, one, two, three, four पंदे red, तो अब हम इनी पंदों को repeat करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे, यह दिखे, रो 14 जिसमें, one, two, three पंदे red के, one white, one red, one white, one red, one, two, three पंदे white, अब हम three red से लेकर three white तक की design repeat करेंगे, one, two, three पंदे red, one white, one red, one white, one red, one, two, three पंदे white, तो इनी पंदों को repeat करते हुए इस पूरी रो को बनाना है, और देखे, रो 14 तक हमाई यह design बन गई, अब हम रो 15 पे हैं, और इसमें भी देखे, शुरू के यह one, two पंदे हम white से करेंगे, और अब one red, one white, one red, one white, one red, one white, one, two पंदे red के, तो देखे, बीच में यह one, two, three, तीन बार एक एक पंदे red के हैं, और one, two, three, तीन बार एक एक पंदे हमारे white के हैं, अब हम two white से लेकर two red तक के design रिपीट करेंगे, एक बार और रिपीट करके दिखाते हैं, one, two पंदे white, one red, one white, one red, one white, one red, one white, one red, one white, one, two पंदे red के, यह हमारी रो 16 है, जिसमें सबसे पहले इस red को 1 हम red करेंगे, और फिर 1 हमारा white अब हम 1 red, 1 white पूरी रो में repeat करेंगे 1 red, फिर 1 white फिर 1 हम red से करेंगे, 1 हमारा white, 1 red, 1 white तो देखें, इनी फंदों को repeat करते हैं, इस पूरी रो को बनाएंगे और बीच के जो 1 white और 1 red हैं, यह इस बार जो red फंदा है वो white हो जाएगा और white वाला फंदा हमारा red कलर से देखें, 1 red, 1 white, 1 red, 1 white करते आएंगे तो रो की last वाला 1 हमारा white कलर रहेगा और अब हम सीधी तरफ आजाएंगे, row number 17 और इसमें भी जो फंदे white के हैं, उसे हम red से कर देंगे और red वाले फंदे को white से तो अब हम one red और one white पूरी row में repeat करेंगे देखें, one red, फिर one white one red, one white तो one red, one white, one red, one white करेंगे और ध्यान दीजेगा कि जो फंदे हमारे white के हैं, वो red से बनेंगे और red वाले फंदे white कलर से और देखें, अब हम row 18 पे हैं, और इसमें सब जे पहले one हम red से करेंगे one red के बाद, one white, one red, one तो फंदे white, one, तो फंदे red, one white और one हमारा red और एक हम और white और करेंगे और अब हम one red से लेकर one white तक की डिजाइन को रिपीट करेंगे तो एक बर और रिपीट करते हैं one red, one white, one red, one, two फंदे white, one, two फंदे red, one white, one red और one हमारा white तो इनी फंदों को रिपीट करते हैं इस पूरी रोग को हमें बनाना है यह हमारी रोग 19 आगे और इसमें सबसे पहले इस white को one हम red करेंगे one red के बाद, one हमारा white आएगा one, two, three फंदे red के one, two, three फंदे white, one red और one हमारा white और देखें अब हम one red से लेकर one white तक की डिजाइन रिपीट करेंगे तो एक बार और रिपीट करके आपको दिखाते हैं one red, one white, one, two, three फंदे red, one, two, three फंदे white, one red और one हमारा white तो इनी फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रोग को हम बनाएंगे यह हमारी रोग twenty और इसमें सब से पहले one हम red से करेंगे और one red के बाल, one, two, three, four फंदे white, one, two, three, four red और one हमारा white और अब हम one red से लेकर one white तक की डिजाइन को रिपीट करेंगे तो एक बाल और रिपीट करते हैं, one red, one, two, three, four फंदे white, one, two, three, four फंदे red और one हमारा white तो इनी फंदों को हमें रिपीट करना है, यह देखे, twenty row में मेरी यह एक डिजाइन बन के तयार हो गई और फिर अब हम row one से लेकर row number twenty तक की डिजाइन को जब बार बार रिपीट करेंगे तो देखे हमारी डिजाइन यह इस तरह से बन के आएती यह देखे, इसी twenty row की डिजाइन को जब हम रिपीट करेंगे तो हमारी कित्ती खुबसरत और प्यारी सी डिजाइन बन के आई है मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लेज लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि यह डिजाइन आपको कैसे लगी तेंक यू